कि यूदि श्यूंस लास्ट टाइम वी इसकर एक्सराइज 5.6 कोस्टन नंबर थार एन फॉर्थ ओके इन दिस वीडियो भी जार्ट न्यू कोस्टन सब्सक्राइब तो यहां पर हमने थ्री और फॉर्ट कर लिया है ना फाइज और सेवन को सब्सक्राइब यह आ रहे लेकिन फिर भी हमें इन में से क्वढ़ एक ही कोस्टन को कट कर दिया है कोसर नहीं देंगे ठीक है आप क्योंस स्कॉस्टन को समझ लीजिए इस तरह के सिंपल जाए हम माली यह है समय है तो सबस्राइब करते हैं तो कम से कम एक सब्सक्राइब Claudia समक्सिक से एक स्प्लस टू बाइट टू इकल फाइब माइनस ऐसम माइनस रिकेद कोई सबसे पहले आप देखो गोगे एक प्लस टू बाइट रिये माइनस एक सबसे पहले और कि अपन में 3 और 4 है तो हम क्या करेंगे आप पे लेफ साइज में सबसे पहले लेंगे तो 3 और 4 का क्या हुआ 12 आया तो एक लंबी सी लाइन कीच कर हमने लिखा नीचे 12 अब क्या होता है कि 3 का एक लेफ सबस्कारी में चाहिए दो हôm टांव मैं तो वीक ST-3 में कीच है तो 4 नम्बर में किया तो झीक है और फोर का दिपलाई डॉम सबस्कार करें पseven होत्स प्लस टू में आदो तो माइनस अब 4 का डिवाइट 12 में किया तो 3 टाइम और 3 का मुल्टिप्लाइब उपर दो नमबर है एक्स-3 तो इस एक्स-3 को भी हम ब्रेकेज में लेगे तो 3 का मुल्टिप्लाइब तो इस माने स्रीम हो जाएगा ठीक है एक वर यह समझ में ना है तो क्या करेंगे नीचे हमारे डिफ्रेंट अलग अलग नमबर तो उन दोनों का मुल्टिप्लाइब कर दिया तो नीचे अमने लिग दिया और उपर हो जाएगा क्रोस मुल्टिप्लाइब मतलब 4 का माइनस एक माइनस 1 दोनों ही तू क्या दू के उपर है अपॉन में टू है तो इस एक माइनस वन को हम आपन वन के लिए ब्रेकेट में लिख लिया त्योंकि जब भी दो तर्म होंगी साथ में अपन में तो ऊसकोशाँ में लिख सकते हैं तो ऊपर जो है दो दरम तित अमने मैं उसको प्रेकेज में लेग लिए 5-1 5-1-1-1-1-2 फोर का अंधर करें गए फॉर का एकश में 4 एकश प्लस4 का टू में भी खोगा तो 8 माइनस तीरी का एकश में तो 3 एक और माइनस माइनस क्या हुआ प्लस हो जाएगा बाहर के माइनस का असर अंदर वाले में होगा तो सिम्बोल चेंज रजाएगा तो माइनेस माइनस क्या होँ प्लस तरी का त्री में नाइन और अपं में क्या ट्वेल एक्वरों अब यहाँ पर वन और तू बहुत को जाएगा तू का थे तो किसी तो आगया कि एक्स माइनजी कर गया एक प्लश कई जाएंगे माइनश कटानिए मतलब एक्स वाल इसे एकום वाला तो सकता है और अलोब क्या होगा आगे का नंबर 4 में से त्री माइनस करेंगे तो वन आएगा ट्रेटर नंबर प्लस का है तो बनाया मतलब कि एकस आगे कोई भी शिम्बल नहीं आएगा तीप्लस का बहँने और किसको सौल क्या एक्स वाले को टो एक्स आगया फिर 9 भी प्लस का है और 8 भी प्लस का है दूने प्लस के तो प्लस प्लस होगा तो 8 और 9 होते हैं 17 तो 17 प्लस का है तो एकस प्लस 17 बाइ 12 इकवर अब 10 तो है माइनस अब माइनस बहार है और हमने ब्रेकेट को ओपन किया तो माइनस एक्स तो आएगा और जिसे ब्रेक टो पन करें तो इस माइनस ऑर माइनस अंदर का दोनों फ्लस भन जाएंगे तो जह तो यहां से किस और मुल्किप्लाई होगा एकस प्लस 17 में और यहां पर ही अपन में 12 तो इसका मुल्किप्लाई होगा इधर वाले ब्रैकेट के साथ ना उपर वाले नंबर के साथ तो 11 प्लस 11-1 एकस के साथ तो 2 X plus 17 equal to 12 into X minus 11 minus X इसके साथ multiply हो गया अब वापिस से अंदर multiply करते हैं जब भी bracket के बार कोई number होता है तो उसका multiply अंदर होता है तो 2 का X में 2X plus 2 का 17 में भी होगा तो 34 equal 12 का 11 में तो 132 minus 12 का X में भी होगा तो minus 12X अब हम इस तरह के जब सवाल होता है तो X X वाले एक तरफ लाते हैं नमबर नमबर एक तरफ लाते हैं तो 2X X वाल आए वो इधर ही रहेगा और उधर से minus 12X इधर आएगा तो minus 12 है तो यह इधर आगे क्या बनेगा plus बन गया plus 12X equal 132 और यह 34 उधर जाएगा तो का इका बनेगा minus का क्योंकि plus का है उधर जाएगे minus अब दोनों plus के हैं 2X और 12X तो 14X बन गया दोनों plus होगे 12 और 14 और X वाले को जोड़ा और 132 में से 34 गया तो 98 आएगा तो plus का आएगा क्योंकि गेट है नमबर प्लस का है अब 14 अपन में गया तो 98 के अपन में 14 गया तो हमारी X के वेल्यू क्या आगे 7 तो हमारी X का अंसर तो आगे solve तो हो गया हमारा अब verify करना है तो verify लिख देंगे और verify में दो side होती है एक होती है LHS और एक होती है LHS LHS में हमारे पास question क्या था X plus 2 by 3 minus X minus 3 by 4 यह हमारा LHS है तो हमने LHS को पहले लिया क्यों आदा question लिया है LHS वाला है आगे वाला question जो है वो LHS है तो X के यह पर value का रखेंगे 7 plus 2 X plus 2 है तो 7 plus 2 by 3 और minus 7 minus 3 by 4 तो इसके बाद की step यह वाली है अब 7 plus 2 क्या होगा 9 by 3 minus 4 7 में से 3 का है तो 4 by 4 9 cancel हो जाएगा चीक है तो 3 बंजा 3 3 3 बंजा 9 और 4 बंजा 4 4 बंजा 4 तो 3 में से 1 गया तो क्या आया 2 आया तो हमारा LHS क्या आया 2 आगे अब हम RHS solve करेंगे मतलब पीछे वाला भाग तो 5 minus X minus 1 by 2 था तो 5 तो रहेगा माइन 7 minus 1 हो जाएगा 7 minus 1 by 2 तो 5 तो रहेगा माइनस 7 में 7 गया तो 6 by 2 और 2 बंजा 2 2 3 जा 6 तो 5 minus 3 हो जाएगा मतलब कि X के इसकी भी वेली के आगे 2 मतलब यहाँ पे LHS और RHS के आगे इक्वल आगे तो इस वेरीफाई ठीक है हमारा वेरीफाई हो चुका है तो यह हमारा question complete हो गया नेक्स एक्सराइज स्टार्ट करते हैं 5.7 एक्सराइज वर्ट प्रॉब्लम पर डिपेंट है वर्ट प्रॉब्लम मतलब जिसमें एक सिट्वेशन दे जाती है और उसके बाद हम उसमें एक समानकर वेरीबल मानकर सको सॉल करते हैं तो सॉल करेंगे हम एक्सराइज को फर्सकूर्स हमारा है multiple choice question एंप से क्यों है इस 10 लेस देन एन अमबर इस माइनस टेन देन नमबर इस मतलब किस नमबर में से माइनस टेन लेस करने के आंसर जो माइनस टेन आजाए ठीक है तो कौन सा नमबर है तो 3 में से माइनस टेन लेस करेंगे टेन को लेस करें मतलब टेन माइनस कर जाए तो 3 माइनस टेन तो आएगा यह तो पॉसिबल नहीं है है two matters ln less than dot さब्स कर system Configment Soul Roger 500 एक्षाह 1 में सब्सक्राइट में से मंड़ा हुआ करें टो 1 दिए संठ हैए अदुम आएगा तो 0 is एक्षाह फिर भी अगर अबर माली करें ऑंशन नहीं होते और हमें कोजन करना पाई करते हैं तो सबसे पहले तो हमें वेरीबल लेना है तो वेरीबल मानेंगे तो हमें जो जो भी नंबर उसमें से 10 को कम किया तो आंसर भी क्या आया माइनस टेन आना चाहिए अगर आप को समझ में आ जाएगा कि यही बात उसने सबस्कों कुछन में हमसे कही थी थी है उसके बाद अफ हम इस 10 ओли lessons 10 को एक वलकर दुसरी तरभ लेगाते माइनस का टेन इउदर जाएगे क्या प्लास्टेन बन गया तो माइन इस थेन एगनल फ्लास्टेन बना तो ते आया मतलब वह नमबर क्या है जिसमें आप 10 कम करोंगे तो ओफसन चीज करेक्ट ठीड नेक्स एम्सी क्यों देखते हैं चेकर्ट तब लिए थाटी तो नमबर एपटी वान नमबर इस फोर टाइम और पहला जो नमबर और दूसरे का फोर टाइम से बस चार गुना है है फोर डिंख से ठीक है देट इसमाला नंबरी तो छोटा नंबर कोश़ा होगा तो जहों से करेंगे चार गुना करें तो बड़ा आंबर ओ जाएगा और जो छोटा नंबर हो हमें झालना है ठीक है तो हमने कहों है क्थम इसमाले delivered को हम क्या माल लेंगे x ठीक है और उस नमबर का 4 x करके दोनों को प्लस करेंगे तो कितना अच्छी ठाटी तो अगर हम 5 6 5 का 4 x 5 25 तो 25 हो रहा है तो ठाटी तो भों नहीं रहा 6 ले ले तो 6 6 का 4 times क्या होगा 4 into 6 24 और plus 6 30 हो रहा है तो option भी हमारा सही जा रहा है 7 को अगर हम चेक करें तो 7 plus 4 into 7 मतलब 28 28 और 7 क्या हो 35 ज्यादा हो गया और यह तो और भी ज्यादा होगा 8 है तो हमारा right option क्या है 6 है तो यह तो हमने logic वाली बात करी कि कौन सा option right है ना लेकिन अब इसको अगर हमारा option नहीं होते हैं और solve कैसे करते हैं क्योंकि हमें आगे जो question आ रहे हैं उसमें option नहीं हमें केवल what problem दे रहे हो solve को होना है तो solution देखते हैं कैसे होता है यह सवाल तो सबस्ते पहले हम smaller number को तो एक समाल लेंगे ना और greater number क्या होगा four times मतलब four का into क्या होगा smaller में तो फोर एक्स हो गया greater number हमारा फोर एक्स क्योंकि एक्स में four का into कर दिया अब दोनों का सम हमें दे रखा है 30 सम का मतलता है प्लस मतलब पहला इसमाला नंबर और greater number का सम थर्टी है तो एक्स और फोर एक्स किता हो गया फाइप एक्स होगा एक्वेल टू थर्टी अब हम यहां से एक्स की वेल्यू निकालेंगे तो यह फाइप क्या मल्टिप्लाय में था तो वह अपन में आ गया तो थर्टी अपन आइंगल इस थ्री ताइम्स ए लॉंग अच एड आ कि इस वरीट इस परिमेट्र ही 56 जिए स्लेंध मेंड़ इस हमें लेंद बतानी और हमें लेंध जो है उसकी व्रीथ से इस थ्री टाइंब से तो हमारी लेंध बड़ी है और व्रीथ छोटी है और यह लेंद कित क्ती वह एब लेकिन फिर भी करके हमें पर चलेगा ठीख है तो रफ ली कैसे करते हैं या अब तो किसे करेंगे देखते हैं तो सबस्द पहले हम प्रत को माल लेंगे से विर्थ इक्वाल टो टू एकर्स मीटर हमने सित को माल लिया हूँ आई युवह एकल टू एक्स नित्र सोउ तो सो लेंथ किस्ती होगे त्री टाइम सींधरी एंट रिफ में सब्सक्राइब तो चीह में टूर। निए अवसक्राई के अधिकिज़े टूर। लिएंटल। ही फार्मॐला युस्ट करेंगे और ग। होता है 25 इन व ask रेक्टेंगल होता है वongo के साथ हटा सकतें तो जब भी बो नमबर में होते हैं तो वह दूरी तरफ जाएंगे तो पुरा ब्रेकेच्ट में तो यह दो नमबर हो गएक टू को क्या बचा वर एक्स कalgorith ऑड techniques दोनों मिलकि क्या होंगे परए को आट उन एक्स ऩट एक्स वैस्नी इंट श्यक्ट का ऑड़ iOS कैस्ट ओट लीएक एट इस जसांगा मैं किसकी साथ इस के साथ यह भी दूसरी तरफ आएगा तो 28 by 4 तो एक्स के लिए क्या आगई 7 तो एक्स हमारा 7 आया मतलब हमारी क्या आगई 7 निकालना क्या लेंथ तो 3x मतलब 3 into 7 करेंगे तो हमने लेंथ से निकाली 3x 3 into 7 मतलब कि 21 मिटर तो option जो है हमारे पार A is correct हमारा option A करेक्ट हो चुका है ठीक है next question देखते हैं second question 10 added to tries a whole number gives 46 find the number मतलब हमें number find करना है ठीक है तो बहुत easy question है बच्चों यहां पर number को तो हम एक समाल लेंगे ठीक है और according to question question में हमें जो के रखा है वो काम करेंगे जिससे की 10 added 10 को तो जोड़ना है और किसे जोड़ना है tries the whole number मतलब उस number में का tries का मतलब होता है तीन गुना three times है ना तो three action में क्या जोड़ेंगे हम 10 जोड़ेंगे तो कितना आता है गीव साएगा 46 तो हमें मिलता है 46 solve करते हैं को सबसे फिले हमने लेट दा नंबर लेट नंबर को मानना है न सबसे प्रेहली प्रोसेस मानने की होती है अब हमें here क्या given है कि एक्स का tries मतलब तीन गुना तो three x हो गया है न और उसमें क्या age करना है 10 तो plus 10 कर दिया तो three x plus 10 और gives किता होता है इक्वल क्या आता है 46 तो इक्वल 46 अब यह 10 नंबर है तो हम नंबर नंबर को एक तरफ ले जाएंगे तो यह plus के साथ 10 है तो यह दूसरी तरफ जाएगा तो क्या होगा माइनस तो three x equal to 46 minus 10 तो three x equal to क्या है तो 36 अब यह three or x क्या है multiply में तो यह दूसरी तरफ कहां जाएगा अपन में तो x equal to 36 by 3 तो x equal to क्या है 3 का जब हम cut करेंगे या divide करेंगे थ्री बन जाएगा मतलब there for the number क्या है हमारा 12 तो वह number हमारा 12 ता नेक्स्ट्रेश्ट्राइश का है थर्व वह हम नेक्स्ट वीडियों करेंगे आने वाले वीडियों करेंगे थांक यू